Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। हम बात करेंगे UPSSSC combined technical service exam परीक्षा आपकी जो थी 2016 की थी ये। मतलब इसका विज्ञापन जो है 2016 का था, तो इस भर्ती को भी 2016 ही नाम देंगे। जैसा कि आप सबको पता है, आठ वर्षों के इंतज़ार के बाद जाके आपके जो है रिज़ल्ट आए हैं, वो भी अभी आप 50 परसेंट कह सकते हैं। ऐसा है क्यों? क्योंकि आप सबको पता है कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में किस तरीके से काम हो रहे हैं। अगर इतनी ही जल्दी होती तो आपको आठ वर्षों का इंतज़ार न करना पड़ता। तो जो भी आ है अब सामने ही है। तो इसके अगले प्रोसेस पे बात करेंगे कि आपके जो भी रिज़ल्ट जारी किए गए, मीन्स जो भी कट ऑफ जारी किए गए हैं, वो किसके लिए है? document verification के लिए जारी किए गए हैं। तो अभी जो भी आपकी लिस्ट आई है, अगर आप उस कैटेगरी में हैं, मतलब उसमें ट्वेंटी वन टोटल तरह के पोस्ट थे, बीच में हटा दिए गए थे दो, तो कुल मिला के उन्नीस तरीके के जो डिपार्टमेंटल आपके थे रिज़ल्ट जो जारी किए गए हैं सबके कट ऑफ, सबसे ज़्यादा इसमें लैब असिस्टेंट के ही कैंडिडेट होंगे। तो आप लोगों की जो भी कट ऑफ आ रही है एक्यूरेट उतनी है, उससे कम है, ज़्यादा है, जो भी है। आपकी अगर कोई और समस्या है तो आप पूछ लीजिएगा कमेंट सेक्शन में इस वीडियो के। तो अगर आप उस कट ऑफ पे आ रहे हैं तो आपको document verification के लिए तो जाना ही है और जाना भी चाहिए, क्योंकि ये कोई ज़रूरी नहीं है कि जो कट ऑफ अभी जैसे मान लीजिए किसी की, की कट ऑफ सेवेंटी फाइव आई है, ठीक है, सबसे ज़्यादा कट ऑफ आपकी किसकी है? लैब असिस्टेंट की है, जिसमें नाइन्टी नाइन पद थे और उन्नीस पद इसमें से जो है रिजर्व है फीमेल कैंडिडेट के लिए। तो हम बात कर रहे हैं इसमें आपके document verification की कट ऑफ, जैसे कि जो भी कट ऑफ जारी की गई है, अगर आप एक्यूरेट उतने हैं तो भी आप जाइए। आप ये सोच के ना स्किप करें कि ऐसा तो नहीं है कि वेरिफिकेशन के बाद अगर मेरी थोड़ी बढ़ी तो मेरा नहीं होगा, कुछ भी हो सकता है, ठीक, इसलिए आपको जाना चाहिए। तो आपकी ये जो document verification के लिए रिज़ल्ट जारी किया गया है, ये कोई फाइनल रिज़ल्ट नहीं है। अभी आठ वर्ष आपके बीते हैं, अभी और इंतज़ार करना है फाइनल रिज़ल्ट को देखने के लिए। तो मेरे ख्याल से जिस हिसाब से चीज़ें इनकी चलती हैं, ये रिज़ल्ट इस वर्ष के आखिरी तक जाके फाइनल हो सकता है। ऐसा आपको सिर्फ बताया नहीं जा रहा है क्योंकि पॉसिबिलिटी है, कुछ भी हो सकता है। तो देखिए आपकी जो वेरिफिकेशन, इसकी कोई निश्चित डेट नहीं है और अभी लगती भी नहीं है कि इतनी जल्दी इसकी डेट लगेगी, क्योंकि पिछले में भी अभी कुछ नोटिस जारी की गई थी, उसके काम पेंडिंग में चल रहे हैं, उनके वेरिफिकेशन होंगे, ठीक है। उसके बाद कहीं जाके तो जून तक मुझे लगता है इसका वेरिफिकेशन होगा, उससे पहले नहीं होगा। लेकिन जिन लोग के वेरिफिकेशन के लिए हैं, मतलब वो मेरिट में है, आप नेक्स्ट लेवल के लिए document verification के लिए क्वालिफाई हो गए हैं, एलिजिबल है, आपने अपने रिजल्ट को चेक कर लिया होगा।
तो आपके पास कुछ डॉक्यूमेंट हैं जो कि अनिवार्य रूप से होने चाहिए, क्योंकि ऐसा ना हो कि वहाँ पर आपके को जाने के बाद डॉक्यूमेंट की वजह से वहाँ बाहर आना पड़े। तो ये सारी चीज़ें हम बात करेंगे अभी कि इसमें आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट हैं जो कि अभी रखना चाहिए आपको। दूसरी बात बात करेंगे कि आप सभी लोगों में से कुछ कैंडिडेट हैं कि पूछ रहे हैं कि जो ये रिज़ल्ट जारी हुआ है, क्या इसकी second list आ सकती है, दूसरी लिस्ट जारी होगी? तो देखिए, आप इधर बीच देख रहे होंगे अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में लेखपाल की जो भर्ती थी उसमें इतने कैंडिडेट को document verification बुलाया गया था ऑलरेडी सत्ताईस हज़ार से ज़्यादा लोगों को। उसके बाद भी जो है फिर से दोबारा से बुला लिया गया था कुछ लोगों को। तो कुछ भी हो सकता है, तो second list आ सकती है। कब आएगी? जब इनको वेरिफिकेशन के लिए और कैंडिडेट चाहिए। लेकिन फाइनल सिलेक्शन तो आपको पता है जितनी सीट है, अगर इसकी बात करें जिसमें 99 पद हैं उसमें उतने ही होंगे, किसी में अगर 12 सीट हैं तो 12 ही होंगे। तो फाइनल की बात तो उतने ही होंगे। लेकिन अगर ये मान लीजिए कि अगर लिस्ट डाउन होती है, लिस्ट कम दोबारा बुलाया जाता है, इसका मतलब है कट ऑफ वो नीचे करके कैंडिडेट को कॉल कर रहे हैं, तो उसकी कोई गारंटी नहीं है कि आपको document verification के लिए बुलाया जाए तो आपका फाइनल सिलेक्शन हो। क्यों वैसे तो इनको ऐसा करना ही नहीं चाहिए। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में ऐसा है कि जितने मान लीजिए अगर सौ सीट है तो इसके वेरिफिकेशन के लिए ये लोग एक हज़ार लोग को बुला लेते हैं, इतने की ज़रूरत ही नहीं है। सौ अगर कैंडिडेट क्वालिफाई हैं तो बहुत करिए, आप बहुत ज़्यादा अगर बुलाएंगे तो एक सौ पचास लोग को बुला लीजिए, क्योंकि इतना है कि आजकल के स्टूडेंट जो भी इतनी मेहनत कर रहे हैं तो उनके पास डॉक्यूमेंट ऑलरेडी होते हैं, तो ताकि कैंडिडेट भी ना परेशान हो और आप result जल्द से जल्द दे दीजिए। पर मेरे आपके कहने से ऐसा होने वाला नहीं है। और क्योंकि वेरिफिकेशन में देखते हैं जितनी सीटें एक एक पता लगा कि आपके दस पंद्रह दिन वेरिफिकेशन ही चल रहा है, फिर कहीं जाके result आता है, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो आपको वेट अभी करना पड़ सकता है। अभी इतने दिन से आपने वेट किया है तो वेट के अलावा कुछ कर भी नहीं सकते हैं। तो वेरिफिकेशन आपके अभी इधर बीच कुछ नहीं होने वाले हैं। ऐसा नहीं है कि आचार संहिता की वजह से ये करना चाहे तो कर सकते हैं। आचार संहिता वैसे नई नोटिस जारी नहीं होती है, पुराने कोई भी काम किए जा सकते हैं जो कि चल रहे हैं, तो ये चाहे तो करा सकते हैं। अब ऐसा ये चाहेंगे क्यों, ये तो वक्त बताएगा कि ऐसा है कि नहीं। अगर हो जाए तो बहुत ही अच्छी बात है आप सबके लिए कि जल्दी से जल्दी पूरी हो जाए वैकेंसी। तो इसका जो लिस्ट आएगी आ भी सकती है, नहीं भी, कुछ भी नहीं कह सकते। आने की पॉसिबिलिटी भी है क्योंकि अभी हुआ है पिछले कुछ एग्ज़ाम में। लेकिन आपको भी ये पता है कि जो पिछले एग्ज़ाम में बुलाए गए होंगे वेरिफिकेशन के कैंडिडेट, तो उनको जो बाद में बुलाए गए क्या उनका हुआ होगा? मुझे नहीं लगता उनका हुआ, क्योंकि आप सोचिए अगर किसी एक हज़ार सीट के लिए ऑलरेडी पहले ही से वहाँ दस हज़ार लोग हैं और इन्होंने क्या किया बाद में पाँच सौ लोग को और बुला लिया, तो पहले तो टॉप में ये है ना, तो उनका होना चाहिए था, ये बाद में तो नहीं होगा। तो यही चीज़ है। लेकिन जब भी आपको कॉल आए, अगर second list जारी भी होती है तो भी आपको जाना चाहिए, क्योंकि जो कैंडिडेट है इस टाइम में स्टूडेंट है तो उनका काम है पढ़ना और जहाँ पर जैसे भी हो सके एग्ज़ाम दीजिए और बुलाया जाए तो वहाँ जाना ही भी पड़ेगा, यही कर सकते हैं। अगर इसके संबंध में कोई नोटिस जारी होगी तो आपको चैनल के माध्यम से और प्लस टेलीग्राम पर भी शेयर कर दिया जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं कि आपको डॉक्यूमेंट में क्या क्या होना चाहिए। अगर document verification के लिए आप जा रहे हैं तो कुछ कॉमन चीज़ें हैं जो आपको भी पता होंगी, फिर भी मैं बता देती हूँ कि क्या होना चाहिए। पहली बात तो आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई किए होंगे, सबके पोस्ट अलग थे, सबकी क्वालिफिकेशन अलग थी। तो जैसे मान लीजिए लैब असिस्टेंट की बात करें तो इसमें टेंथ मांगा गया था, ठीक है, कम से कम टेंथ। अगर मान लीजिए अब आप पूछेंगे मैंने बीएससी भी कर ली, भाई आठ साल में कोई कुछ भी कर सकता है, ठीक है, ग्रेजुएशन पीजी बहुत कुछ किया जा सकता है। तो टेंथ पास कम से कम था क्वालिफिकेशन, तो आपके पास ये तो होना चाहिए। जैसे फिर आपने कर लिया इंटर ग्रेजुएशन या उसके से समकक्ष आपने कुछ और किया है, तो सभी डिग्रियां आप रखिएगा, मार्कशीट सर्टिफिकेट एक साथ आपको वहाँ देने की ज़रूरत नहीं है। आपकी जो मिनिमम क्वालिफिकेशन रही है उस वैकेंसी से रिलेटेड आप वो पहले एक सेट अलग से बनाएंगे। सबके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और फोटोकॉपी जो फोटो स्टेट होती है उसके कम से कम तीन सेट आप करा के रखें अलग-अलग फाइल में, ताकि जहाँ पर भी वहाँ ज़रूरत हो तो आप दे सकें। तो सबसे पहले आपके पास जो पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया वो उसकी मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है उसके मार्कशीट सर्टिफिकेट तो पूरे होने चाहिए आपके पास। जैसे कोई मान लीजिए है कि डिप्लोमा पर है, डिप्लोमा पे था लेकिन डिप्लोमा जिस चीज़ का भी, जैसे फार्मासिस्ट का मांगा है डिप्लोमा, तो आपने पहले टेंथ किया होगा, बाकी चीज़ अगर हो सकता है आप ट्वेल्थ के बाद किए हों तो इन तो हाई स्कूल का, फिर ट्वेल्थ का, फिर डिप्लोमा का, सबके मार्कशीट सर्टिफिकेट सब होना चाहिए आपके पास। उम्मीद है आप ये बात समझ रहे होंगे। आधार कार्ड तो मस्ट है हर जगह, तो आपको होना चाहिए। पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो, अब देखिए आठ साल पहले ये भर्ती आई थी, अगर मेल की बात करें तो नहीं, लेकिन फीमेल की बात करें तो बहुत सारे हो सकती हैं इसमें गर्ल्स, उनकी मैरिज हो गई हो कुछ भी, तो उनके में काफ़ी चेंजिंग है, वो देख के पता चलता है कि हाँ चेंज है। तब वो पूछेंगे क्या अभी की फ़ोटो चाहिए या बाद की, तो लेटेस्ट फ़ोटो सभी की, चाहे मेल हो चाहे आप फीमेल हो, लेटेस्ट फ़ोटो अपनी बनवा लीजिए पासपोर्ट साइज़ की और रख लीजिए बनवा के अपने पंद्रह बीस सेट के, जो भी वहाँ ज़रूरत पड़े आपको। उसके बाद आपके जो एडमिट कार्ड हैं वो, और मेन यही सब चीज़ें चाहिए। और दूसरी बात यह है कि जो भी आप रिज़ल्ट चेक कर रहे होंगे तो उसमें दिखा रहा होगा ना एलिजिबल not eligible ऐसे करके जो रिज़ल्ट आ रहा है उसको भी प्रिंट आउट निकलवा लीजिए। और इनकी तरफ से, आयोग की तरफ से ही आपको आवेदन, जैसे इसके लिए भी एक फॉर्म भरने के लिए आता है जिसको प्रपत्र कहते हैं, वो चीज़ आएगी। जब वो आएगी तो उसको आपको भर के ले जाना होगा। वो तो समय के साथ जैसे ही जारी होगा हम आपको बताएंगे भी चैनल के माध्यम से भी वो चीज़ें, वो तो बात की बात है। और बाकी आप जिस अगर ओबीसी से है या सी एस टी से हैं, जहाँ जिस भी कैटेगरी से हैं आप, अगर आपने कास्ट सर्टिफिकेट उस समय लगाया था या यूज़ करते हैं तो आपके पास वो भी सर्टिफिकेट होना चाहिए और निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए ताकि ये पता चले कि आप कहाँ से हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपके पास होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आप अपने पास अभी से रेडी करके रख लें। बाकी आपके जो भी अभी एग्ज़ाम लगे हुए हैं उसकी तैयारी आप करते रहेंगे, सिर्फ इसके भरोसे ना रहें कि आप एकदम एक्यूरेट कट ऑफ के आ गए तो आपका फाइनल हो गया। होने को यहाँ कुछ भी हो सकता है अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में, ये आपको भी अच्छे से पता होगा। तो आप लोग इसी के लिए पूछ रहे थे वेरिफिकेशन के विषय में, second list के विषय में। तो मुझे उम्मीद है आपके जो भी कमेंट थे, जो भी आपकी क्वेरी थी, वो आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा, समझ में भी आ गया होगा। इसके अलावा भी अगर आप सबके कोई डाउट है इस परीक्षा को लेके तो आप कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। दूसरी बात यह है कि जूनियर असिस्टेंट 2024 बहुत ही अच्छा मौका है, इसे कहेंगे कि नहीं तो पेट परीक्षा के आधार पे जब से पेट हो रहा है एकदम टॉप रैंकर को ही हमेशा जगह मिल रही है एग्ज़ाम देने के लिए। इस बार चुनाव की वजह से कहिए या फॉर्म भी कम पड़े हैं उसकी वजह से कहिए, कैंडिडेट को पंद्रह कट ऑफ आ गई है, बहुत लोगों को मौका मिला है इसमें। तो आप लोग भी अगर शामिल है तो तैयारी करते रहिए, चैनल के माध्यम से भी आपको चीज़ें दी जाती हैं, ज़रूरत हो तो आप ज़रूर देखें। तो इस वीडियो में आपको सिर्फ इतनी ही जानकारी देनी थी। नेक्स्ट वीडियो में हम जल्द फिर मिलेंगे। जय हिंद।